कोनिचिवा दोस्तों, कैसे हो आप सब? आज की वीडियो में हम BhaiLogKaAdda का इंटरव्यू लेने वाले हैं। आप में से बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि BhaiLogKaAdda का इंटरव्यू लो, तो आज की वीडियो में हम BhaiLogKaAdda का इंटरव्यू लेने वाले हैं।
तो सबसे पहले वो आपको अपना इंट्रोडक्शन दे देंगे।
हेलो गाइस, मेरा नाम है ऋषभ, मैं हूँ 20 साल का, बिलीव नहीं होता है मुझे पर हूँ मैं, और मेरे चैनल का नाम है BhaiLogKaAdda।
कुछ लोग भाई I am र्यूक से भी जानते होंगे, क्या पता कुछ ही कुछ ही होंगे पर शायद जानते होंगे। So I basically I am an anime fan और मेरा पोकन का चैनल है, पर मैं आजकल पोकन देखना बंद कर चुका हूँ, पर फिर भी I play Pokkén games, I play other games on my second channel.
और आज मैं आया हूँ भाई Abhirav Talks के चैनल पे थोड़ी बातचीत करने के लिए, उसके कुछ क्वेश्चंस का जवाब दूंगा मैं।
तो चलिए इंटरव्यू को स्टार्ट करते हैं।
क्वेश्चन नंबर वन, आपने अपना यूट्यूब चैनल कब, क्यों और कैसे स्टार्ट करा और आपकी यूट्यूब चैनल को स्टार्ट करने की इंस्पिरेशन क्या थी?
I think मुझे लाइक तीन साल हो गए अपने चैनल चालू किए हुए। मैंने तब चालू किया था जब मेरे ट्वेल्थ के लाइक एग्ज़ाम चालू हो ही रहे थे, ट्वेल्थ बोर्ड्स के, और वो, वो टाइम तो मैं भूल ही नहीं सकता यार। मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं कि कब हुआ था वो, पर मुझे इतना याद है कि हाँ मतलब मेरा अगले दिन मैथ्स का एग्ज़ाम था और मैंने अपने पापा को बताया था कि पापा मेरा यूट्यूब चैनल है, वो मेरे को लाइक डांट वांट पड़ी थी काफ़ी कि तू क्या कर रहा है, ये तेरे एग्ज़ाम चल रहे हैं। तो हाँ यार, that, that was a crazy time man. So yeah उस, उस टाइम पे एक्चुअली मैंने बताया था कि मेरा चैनल है चालू, मैंने एक महीने या ए-, डेढ़ महीने पहले ही कर दिया था, जब एग्ज़ाम चालू होने में लाइक एक दो हफ्ते थे। तो पता नहीं क्यों यार, मैं, मैं सोचा टाइम पास के लिए चलो यार थोड़ा गेम खेल लेते हैं। तो उस टाइम पे मैं खेला करता था Pokemon black and white I think. तो मैं ऑलरेडी दूसरी बार खेल रहा था वो, मैं बहुत बार खेल चुका हूँ भाई पोकेमॉन ब्लैक एंड वाइट और ब्लैक एंड वाइट टू बहुत बार खेल चुका हूँ मैं। तो उस टाइम पे मैं खेल रहा था, मैंने सोचा कि क्यों ना भाई इसको अपलोड ही करते हैं यूट्यूब पे। उस टाइम पे I think YouTube पे मैं कुछ गिने चुने चार पांच क्रिएटर्स को देखता था। एक तो डैन टीडीएम हो गया, डैन टीडीएम को बहुत देखता था मैं उस टाइम पे, प्यूडीपाई हो गया, फिर अपने इंडिया के बड़े बड़े क्रिएटर हो गए आशीष चंचलानी, भुवन बाम, मैं इन सबको देखता था। तो मैंने सोचा यार चलो देख लेते हैं करके यार, अपन को क्या है, अ, टाइम पास तो करना ही भाई ऐसे थोड़ी देर के लिए, तो एक दिन में थोड़ा एक दो घंटे निकल जाएंगे। मैंने गेमिंग वीडियो नहीं डाली थी, मैं थ्योरी डाली थी और पता नहीं कैसे पर वो बूम कर गई। I think मैंने उस टाइम पर को सन एंड मून का वो भी किया था रिव्यू, तो यार वो भी काफ़ी अच्छा चला था यार। मैं बिलीव नहीं कर सकता अब कि कै-, कैसे भाई इतनी जल्दी, अ, लोगों तक पहुंच गया मैं। अ, बट यार उस टाइम पे मैंने ऐसा किया था कि मैं एक्सप्लेन करता था हिंदी में एपिसोड सन एंड मून के। ऐसे धीरे धीरे करके मैंने और थ्योरीज बनाई। मैंने सोचा क्यों ना गेमिंग वीडियोस डाली जाएं। जब मैंने पहली बार गेमिंग वीडियो डाली भाई उस पर काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला। फिर मैंने गेम्स खेलना धीरे धीरे चालू किया और इसी तरह से भाई फिर चैनल ग्रो होने लगा। इंस्पिरेशन तो यार I would say Pokemon ही थी यार। मुझे, मुझे बस अंदर से लगता था कि यार मेरे, मेरे पास क्यों ऐसे दोस्त नहीं है जो कि पोकेमॉन देखते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना यार यूट्यूब पे डाले जाए वीडियो, उस पर कमेंट्स आएंगे, उस पर लोग, अ, उ-, क्या पता आ जाएं बात करें पोकेमॉन के बारे में। ऐसे ही हुआ भाई, अब इतने सारे लोग हैं जिनके साथ मैं पोकेमॉन की बात कर सकता हूँ यार।
क्वेश्चन नंबर टू, आपने अपने चैनल का नेम BhaiLogKaAdda क्यों रखा?
ये मुझसे काफ़ी कम लोग पूछते हैं एक्चुअली I wish कि काफ़ी ज़्यादा लोग पूछें, जिससे उनको समझ में आए कि क्यों मैंने अपने चैनल का नाम BhaiLogKaAdda रखा है। इस पर एक लाइक स्पेसिफिक रीज़न है यार। तो इसके पीछे लाइक ये रीज़न था कि जब मैं हॉस्टल में पढ़ता था तो उस टाइम पे लाइक हम लोग रात को इकट्ठा होते थे भाई एक बंदे के रूम में। वो हमारा अड्डा था कि हम भाई इसके यहाँ पे आएँगे, थोड़ा एक दो घंटे तक टाइम पास करेंगे, जिससे पूरे दिन का भाई स्ट्रेस रिलीव हो जाए, बात ही नहीं करेंगे भाई पूरे दिन हुआ क्या, फुल टाइम पास। उस टाइम पे पबजी वबजी तो था नहीं, तो भाई बात ही चलती थी बस, गेम्स वेम्स ही खेलते थे हम लोग, एक दूसरे का मजाक उड़ाते थे। तो बस यही चाहिए था मुझे कि यार ऐसे एक यार मैं कम्युनिटी बनाना चाहता हूँ जहाँ पे लोग आके मस्ती करें, मजाक करें भाई। तो ये इसलिए मैंने नाम रखा था भाई BhaiLogKaAdda। आई विश काफ़ी सारे लोगों को पता चले इसके बारे में कि क्यों मैंने भाई ये नाम रखा है। काफ़ी सारे लोगों को लाइक अजीब लगता है बोलने में, मुझे भी कभी-कभी लगता था, पर फिर मैं सोचता हूँ कि यार मैंने जो रीज़न की वजह से रखा है वो रीज़न कुछ भी गंदा नहीं है, like it is a genuine reason. तो इसलिए अब मुझे इतना कुछ ऐसा लगता नहीं है भाई।
क्वेश्चन नंबर थ्री, यूट्यूब को बाकी चीज़ों के साथ मैनेज कैसे करते हो?
भाई मैनेज मैं यार आजकल नहीं कर पा रहा हूँ यार, पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा है, पर मैं नहीं कर पा रहा हूँ। तो अभी यार मैं I would blame corona man, let's just blame it on corona. तो अभी कोरोना की वजह से भाई पूरा शेड्यूल बिगड़ गया, और जो कॉलेज वाले हैं भाई उनका सनक गई भाई। उन्होंने बोला बेटा तुमने कर लिए बहुत मौज, अब तुम्हारे हम कराएँगे दो दो एग्जाम एक साथ। तो भाई उसके टेंशन में अब पूरे साल तो भाई मस्ती ही की है यार, सीरियसली पढ़ाई तो की नहीं है, तो मस्ती के चक्कर में भाई पढ़ाई नहीं की, अब, अब पूरा रिवाइज करना पड़ा, तो उसकी वजह से भाई फिर टाइम नहीं मिल पाता था यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए। और जब यार मिलता था तो उस टाइम पे यार लगता था कि यार थोड़ा आराम ही कर लो यार, तो इस चक्कर में भाई नहीं बना पाया। मैं, मैं भी माफ़ी मांगना चाहता हूँ सबसे, क्योंकि मैं बहुत इरेगुलर हो रहा हूँ भाई आजकल। पर जब मैं करता था एक्चुअली मैनेज, तो मैं ऐसे करता था कि मैं जब कॉलेज से आता था मैं आराम से मस्ती करता था भाई, रेस्ट करता था दो तीन घंटे के लिए, उसके बाद मैं भाई लग जाता था, वीडियो बनाता था, और फिर मैं तभी के तभी एडिट करके शेड्यूल कर देता था। फिर जब मैं कॉलेज में रहता था दस बजे के आसपास, तब अपने आप भाई वो पब्लिश हो जाती थी, तो तब ऐसा हो जाता था। पर अब एक्चुअली अब तो दो चैनल भी हैं, तो I think उसलिए भी थोड़ा मुश्किल हो रहा है मैनेज करना, पर मैं ट्राई कर रहा हूँ भाई प्री रिकॉर्ड करने का भी। तो या भाई तुम मैनेज कर सकते हो स्कूल के साथ साथ, कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से मैनेज कर सकते हो। काफ़ी सारे लोगों को मैंने देखा है करते हुए।
क्वेश्चन नंबर फोर, यूट्यूब पर अब तक का आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है?
यार इस क्वेश्चन का आंसर मैं बहुत ही अच्छे से डिटेल में देना चाहूँगा। सॉरी अगर मैं बहुत ही लंबा आंसर दूँ इसका, पर मैं इसके बारे में बात करना चाहता हूँ क्योंकि आजकल भाई मैं बहुत ही अजीब चीज़ एक्सपीरियंस कर रहा हूँ। मुझे भाई टेंशन होती है कि ये सब चला जाएगा, मैं मैंने जितनी भी कम्युनिटी बनाई है ना ये सब गायब हो जाएगी भाई चुटकियों में, snap and it will all be over. क्योंकि यार मैं अगर मान लो एक हफ्ते तक कुछ नहीं डाल पा रहा हूँ, I as I said because of exams and all all that, क्योंकि मैं फुल टाइमर नहीं हूँ अभी, तो भाई मुझे ऐसा डर लगता है यार अंदर से कि लोग भूल जाएँगे, लोग भूल जाएँगे कि एक ऋषभ था भी भाई। और ऐसा हो चुका है भाई, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं भूल चुका हूँ काफ़ी सारे लोगों को।
I don't blame the people man, but ये जगह ही ऐसी है भाई यूट्यूब। यूट्यूब का एक्सपीरियंस मेरा ऐसा रहा है कि मेरे को डर लगता है भाई अब कि क्या होगा आगे वाले, आने वाले टाइम में। अब जो YouTubers ग्रो हो रहे हैं भाई, तुम चिंता मत करो, अभी तुम्हारे ग्रो होने का टाइम है, पर जब तुम्हारे हंड्रेड के के ऊपर चले जाएं, कंसिस्टेंट ज़रूर रहना यार, मेरी वाली गलती मत करना। मैं अब फिर से ट्राई कर रहा हूँ भाई कंसिस्टेंट होने का, तो हाँ भाई ट्राई करना कि तुम कंसिस्टेंट रहो। भले ही तुम एक हफ्ते में एक वीडियो डालते हो तो एक हफ्ते में एक वीडियो डालो, ऐसा नहीं है कि तुम दो हफ्ते में एक डालने लगो। अगर तुम रोज़ डालते हो तो रोज़ डालो फिर। बट यार to end the answer I would just say कि एक्सपीरियंस न्यूट्रल रहा है भाई।
क्वेश्चन फाइव, आपने एनिमे देखना कैसे स्टार्ट करा?
मैंने एनिमे तो भाई स्टार्टिंग में ऑफकोर्स पोकेमॉन ही देखा था यार, वैसे तो डोरेमोन देखा था यार देखा जाए तो, पर ओके एक्चुअल अगर एनिमे की बात की जाए, लाइक पोकेमॉन को भी एनिमे नहीं मानते एक सेकंड के लिए, एनिमे है वो, पर ठीक है। उसके अलावा सबसे पहला जो मैंने एनिमे देखा था वो मुझे रिकमेंड किया था पोकेवर्स एक्स ने। उसने बोला कि भाई एक बार यार ये ट्राई करो पैरासाइट। तो पैरा बहुत गोर आने में पैरासाइट, मेरे को पता नहीं कि गोर बहुत पसंद है भाई, गोर और स्कैरी आने में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, स्कैरी गेम्स भी बहुत पसंद है। तो उसने मुझे गोर आने में रिकमेंड किया पैरासाइट। तो नाम से पता चल रहा है भाई पैरासिटिक अटैक वगैरह कुछ होता है। अब वो मैं स्पॉइलर नहीं दूंगा, तुम जाके देख सकते हो। मूवी की बात नहीं कर रहा हूँ वैसे मैं, मूवी में भाई कुछ पैरासाइट नहीं आते हैं, मैं कर रहा हूँ भाई एनिमे की बात। तो वो मैंने सबसे पहले एनिमे देखा था, उसके बाद मैं डेथ नोट देखा था। ज़्यादातर लोग भाई डेथ नोट पहले देखते हैं, तो या that was how I started watching anime. अब तो भाई फिर लाइन लगी जा रही है भाई एनिमे जितने देखने मेरे को उनकी, अब पता नहीं कब तक खत्म होगी लाइन।
क्वेश्चन सिक्स, कौन सा एनिमे आपका फेवरेट है और क्यों?
अभी फ़िलहाल मेरा फेवरेट एनिमे भाई वन पीस है, और I think काफ़ी टाइम तक वन पीस रहने, काफ़ी टाइम तक यार I think पूरी ज़िंदगी वन पीस तो रहने ही वाला है। वन पीस को मैं ऐसे स्पॉट दे चुका हूँ कि ये तो भाई है गॉड, अब इसके बाद जिसको रेट करना है ना उसको वन टू थ्री करूँगा, मतलब वन से भी ऊपर है मेरे लिए वन पीस भाई अभी इस टाइम पे, वो गॉड एनिमे है। और इसलिए वो मुझे इतना अच्छा लगता है क्योंकि भाई उसमें सब कुछ है यार, उसमें लिटरली सब कुछ है। उसमें इमोशंस भाई जो है ना यार वो सबसे अच्छे लगते हैं मुझे। हर किसी के इमोशंस के बारे में बताया जाता है, उसमें एक चीज़ बहुत अच्छी बताई जाती है कि तुम किसी को जज नहीं कर सकते यार उसकी साइड देखे बिना, है ना। ये चीज़ बहुत सही बताई जाती है और ये रियल लाइफ में भी लागू होती है ऑफकोर्स। तुम अगर किसी को जज कर रहे हो भाई पहले देख लो कि भाई वो बंदा किस चीज़ से गुजरा है। और epic fighting scenes bro, like fighting scenes तो सुपर से भी ऊपर है भाई। और मतलब ऐसे ऐसे सीन्स है ना उसमें कि मतलब रोंगटे खड़े हो जाते हैं। एक्चुअली अगर तुम्हें असल में जानना है कि तुम्हें वन पीस क्यों देखना चाहिए, मुझे क्यों पसंद है, तो मैं जल्दी एक वीडियो बनाने वाला हूँ वन पीस की। अगर तुम्हें भाई जानना है उसके बारे में तो तुम मेरे चैनल जाके देख सकते हो।
क्वेश्चन नंबर सेवन, आप सबसे पहली बार कौन से एनिमे में रोए थे?
सबसे पहली बार तो यार I think मैं नारूटो में रोया था। अब उसके पहले तो मैं कभी नहीं रोया भाई एनिमे में। और मैं खुद को समझता था कि मैं, आ, मैं नहीं रोता यार इतनी जल्दी, पर मेरे को पता चला यार कि मैं बहुत जल्दी रो जाता हूँ यार, मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हूँ। अगर कोई चुन्नू सा सीन होगा ना जिसमें कोई नहीं रो रहा है तो भी भाई मेरे आंसू निकल जाते हैं, क्योंकि यार मैं अपने आप को प्लेस कर देता हूँ भाई उस कैरेक्टर के यहाँ पे कि यार इसको असल में कैसा फील हो रहा है, पता नहीं क्यों यार मेरे को रोना आ जाता है। तो सबसे पहले आई थिंक मैं रोया था नारूटो में। नारूटो में मैं यार बहुत रोया हूँ, पर यार सबसे ज़्यादा अगर मैं रोया हूँ तो भाई रोया हूँ वन पीस में। उस एनिमे में भाई रोला रोला के सारे भाई पानी ख़त्म कर दिए मेरी आंखों का।
क्या आप कुछ एनिमे रिकमेंड कर सकते हैं हमारी ऑडियंस को जो आपको पसंद है?
एनिमे रिकमेंडेशन अगर मैं दूंगा तो भाई वन पीस तो मैं भाई पूरी वीडियो में ही बोले जा रहा हूँ, तो वन पीस तो है ही भाई। फिर नारूटो अगर तुमने नहीं देखा ये तो शोनेन एनिमे यार, ये तो मतलब देख लो यार तुम। और वन पीस से भाई बिल्कुल भी डरना मत यार, 960 एपिसोड्स भाई डरना मत बिल्कुल भी, एक एक करके देखो ना यार, मतलब क्या दिक्कत है उसमें, इतनी लंबी तो उम्र है भाई तुम्हारी यार, तो क्या दिक्कत है भाई, देखते जाओ और क्या, एक दिन में दो देख लो एपिसोड भाई, कभी ना कभी तो खत्म होंगे ना। और भाई अटैक ऑन टाइटन यार, ये तो देखना बनता ही बनता है भाई, ऑफकोर्स अटैक ऑन टाइटन तुम सब जगह सुन रहे होगे अभी। और मुझे फूड वॉर्स भी यार काफ़ी पसंद है, खास करके स्टार्टिंग के तो दो सीज़न काफ़ी पसंद है, उसका थोड़ा सा एफ अप हो गया पर ठीक है भाई, फिर भी मेरे को अच्छा लगता है भाई वो शो। एक अभी मैं हाईक्यू देख रहा हूँ यार, हाईक्यू भी बहुत सही है यार, हाईक्यू मैंने पूरा अभी ख़त्म नहीं किया है, but I would still recommend it man. Haikyuu अगर नहीं देखा तो देखना, वो वॉलीबॉल के बारे में है। अभी फिलहाल इतनी रिकमेंडेशन देता हूँ, अगर तुम्हें कुछ ऐसा नया मिला हो तो भाई ज़रूर देखना।
क्वेश्चन नंबर नाइन, आपका हमारी इंडियन एनिमे कम्युनिटी के ऊपर क्या ओपिनियन है?
हमारी इंडियन एनिमे कम्युनिटी है बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक, जनरली लाइक पब्लिक बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक है। मतलब ऐसी पब्लिक है इंडियन एनिमे कम्युनिटी में जो कि बोलती है कि भाई सारे एनिमे अच्छे हैं यार, मतलब जो जो एनिमे देख रहा है अच्छी बात है, देखने दो यार, उसको पसंद है। और दूसरी तरफ बोलते हैं कि पोकेमॉन बेकार है, पोकेमॉन घटिया है। तो ऐसे भाई दोगले लोग बहुत ज़्यादा मिलेंगे तो मैं एनिमे कम्युनिटी में। मेरे कुछ दोस्त है भाई, उनके साथ मैं एनिमे की बात कर लेता हूँ, मेरे सब्सक्राइबर उनके साथ बात कर लेता हूँ, मेरा हो गया भाई। मेरे को मेरे को फालतू के फेक एनिमे फैंस से बात नहीं करनी है भाई।
Question number ten, what is the most embarrass thing in your life?
भाई एम्बैरेसिंग चीज़ें तो बहुत ज़्यादा हुई हैं यार मेरे साथ, मतलब भर भर के हुई हैं, पर मैं बता एक भी नहीं सकता यार। <laughs> ऐसी कोई एम्बैरेसिंग चीज़ नहीं हुई है शायद से जो, जो बताने लायक है, या या मेरे को याद नहीं आ रही है, पता नहीं, हुई तो बहुत है यार।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, आपकी लाइफ का सबसे हैप्पीएस्ट मोमेंट कौन सा है?
जब मैं हैप्पीएस्ट मोमेंट सोचता हूँ तो यार अभी फ़िलहाल तो मेरे दिमाग में वही आता है जब मेरे हंड्रेड के हुए थे आ, मेरे मेन चैनल पे, BhaiLogKaAdda वाले चैनल पे। पर यार ऐसा कुछ एकदम उभर के नहीं आता मेरे दिमाग में, तो आई थिंक अभी भी मैं वेट कर रहा हूँ कुछ ऐसा होने का जिससे मैं खुद बहुत प्राउड हूँ यार। अभी आई डोंट थिंक मैंने वो अचीवमेंट अनलॉक की है, proud of my self achievement. जब ऐसा होगा फिर मुझसे क्वेश्चन पूछा जाएगा ना, तो सबसे पहले दिन मेरे दिमाग में भाई वही चीज़ आएगी। तो ऐसा मैं वेट कर रहा हूँ यार एक हैप्पी मोमेंट होने का। नहीं तो भाई फिर तो भाई लाइफ हैप्पी है, हैप्पी हैप्पी चलता रहता है, पर हैप्पीएस्ट मोमेंट अभी नहीं आया।
Question number twelve, best Pokemon game जो आपने आज तक खेली है?
अभी तक जो बेस्ट पोकन गेम मैंने खेला है वो है भाई Pokemon black and white, like black two white two, ये मेरे को काफ़ी अच्छे लगे थे। और उसके अलावा भाई अभी पोकन स्वॉर्ड एंड शील्ड था, वो भी काफ़ी अच्छा था, बट आई विश के स्टोरी भी अच्छी होती काफ़ी, पर ठीक है कोई बात नहीं। पोकन गेम्स अच्छे अच्छे आने वाले हैं ऐसा मुझे लग रहा है। अभी जो अनाउंस हुए हैं पोकन गेम्स वो तो काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं, देखते हैं भाई कैसे निकल के आते हैं।
अगर आप ऑडियंस को कोई मैसेज देना चाहते हैं तो दे सकते हैं।
व्यूअर्स के लिए ये मैसेज है कि आजकल बहुत ज़्यादा लोग यूट्यूब पे आ रहे हैं। आई वुड रिकमेंड कि जब तुम कम से कम चौदह साल के हो जाओ भाई, तब ट्राई करो यार यूट्यूब, उसके पहले ट्राई मत करना, क्योंकि अगर तुम्हें उस टाइम पे थोड़ा सक्सेस नहीं मिलेगा ना, तुम्हें अच्छे व्यूज़ नहीं मिलेंगे, तो तुम यार इतने दुखी हो जाओगे ना कि तुम अपनी पढ़ाई पर भी ध्यान नहीं दे पाओगे। तो आई वुड रिकमेंड कि तुम यार थोड़ा सीखो पहले, है ना। तुम यूट्यूब वीडियोस देखते रहो लोगों की मज़े के लिए, तुम्हें धीरे धीरे सीखने को मिल जाएगा, तुम्हें एडिटिंग स्टाइल पता लगेगी लोगों की, वो सही रहेगा। पर चौदह साल के बाद ही यार चालू करना, उसके पहले प्लीज़ चालू मत करना। और काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि भाई चैनल ग्रो नहीं हो रहा, हम क्या करें। भाई देखो, ट्राई करते रहो, कुछ ऐसा कंटेंट बनाओ जो कि रिलेटेबल हो यार अभी की पब्लिक के लिए। जैसे अभी पोकेमॉन का गेम आ रहा है तो उस पर कुछ स्पेकुलेशंस करो कि भाई क्या हो सकता है, कुछ थ्योरीज बनाओ उस पोकेमॉन गेम के बारे में, ऐसा कुछ करो यार। जो टॉपिक जो हॉट है ना उसके बारे में बात करो। अगर तुम कोई ऐसा गेम खेल रहे हो जो कि भाई आठ साल पुराना है, तो वो स्टार्टिंग के लिए नहीं है भाई वो गेम, लाइक तुम्हारे चैनल के स्टार्ट करने के लिए नहीं है। तुम कुछ ऐसा बनाओ जो कि रिसेंट है, उसके बाद फिर तुम्हारी ऑडियंस बढ़ जाए, तो तुम्हें जो करना है वो करो। But yeah that is just my message to the viewers. Thank you for inviting me Abhirav, बहुत ज़्यादा मजा आया भाई बात करने में, क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छे दवाई दे रहे हैं। So guys you can find me on my channel BhaiLogKaAdda, या फिर तुम मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, सेम यूजर नेम। और भाई Abhirav Talks ये चैनल को सब्सक्राइब करो यार, मस्त मस्त इंटरव्यूज डालता है, थोड़ा सबके पर्सनैलिटी के बारे में पता चलता है, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल दबा देना बॉयज।
थैंक यू ऋषभ भाई हमारे चैनल पर आने के लिए। बहुत खुशी है कि मैंने आपका इंटरव्यू लिया। और जिन लोगों ने ऋषभ भाई को सोशल मीडियाज़ में फॉलो नहीं करा है तो इनके सोशल मीडियाज़ का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप इनको जाके फॉलो कर सकते हैं। वैसे मैं सिर्फ इंटरव्यू नहीं लेता, मैं एनिमे वीडियोस भी डालता हूँ, तो आप उसके लिए भी मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप कमेंट में बता सकते हैं कि आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सायोनारा।